हेलो एवरीवन, आज मैं मेरे adenium plant के कुछ छोटे प्लांट को repot करने वाली हूँ। इनको मैंने कैसे उगाया और इनको कब repot करना चाहिए, किस तरह की मिट्टी बनाना चाहिए और कैसी केयर करना चाहिए, सभी कुछ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मैंने पहली बार ही सीड पॉट से प्लांट्स को उगाया है। मेरे बड़े प्लांट में कुछ सीड पॉट हुए थे जिनके बीज को मैंने इस गमले में डाल दिया था। लगभग सभी बीज उग गए हैं। आज मैं एक एक करके इनको repot करूँगी। जब भी आप एडेनियम को सीड से ग्रो करते हैं तो उनमें लगभग चार पांच पत्तियाँ आ जाए या फिर उसका साइज़ पेंसिल के बराबर मोटा हो जाए या फिर लगभग वो पाँच छः इंच के हो जाए, तब उनको repot करना चाहिए। मैंने इन प्लांट को लगाने के लिए एक मीडियम साइज़ का गमला लिया है, जिससे मैं दो तीन साल तक इसी गमले में प्लांट को लगी रहने दूँगी, जिससे मुझे बार बार repotting नहीं करनी पड़ेगी। इसको लगाने के लिए हम एक अच्छी मिट्टी तैयार करेंगे, जिसमें garden soil, fungicide powder, vermi compost और सैंड की मात्रा थोड़ा ज़्यादा होगी। आप नीम केक भी डाल सकते हैं। नीम केक या फिर फंगिसाइड पाउडर हम इसलिए मिलाते हैं जिससे प्लांट में फंगस नहीं लगता है। मैं हमेशा छोटे प्लांट को निकालने के लिए किचन में यूज़ होने वाले चम्मच का यूज़ करती हूँ, उससे आसानी से प्लांट निकल आता है रूट सहित। इस तरह हम चम्मच की हेल्प से प्लांट को आसानी से निकालेंगे, पर सावधानी से निकालेंगे कि उसकी रूट डैमेज नहीं होने चाहिए। यूँ तो एडीनियम कटिंग से भी लग जाता है, पर हम सावधानी से काम करेंगे तो हमको हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट मिलेगा। जो भी प्लांट हम लगाएंगे वो हंड्रेड परसेंट लग जाएगा। मैंने इन सभी प्लांट को एक जैसे पांच गमलों में लगाया है और जो भी प्लांट बाकी के बचे हुए थे मैंने एक साथ कुछ गमलों में लगा दिए हैं, जो मैं किसी को दे दूंगी। adenium plant पूरी गर्मियों से लेकर बारिश तक लगातार फूल देता है। सिर्फ सर्दियों में एक दो महीने इसका डोरमेंसी पीरियड होता है, तब ये फूल नहीं देता है। सिर्फ प्लांट ज़िंदा रहता है पर फूल एक भी नहीं आते हैं। उसके बाद ये सात आठ महीने तक हमारे garden में काफ़ी अच्छे फूल देता है। और गर्मियों में आप इसको फुल सनलाइट में रख सकते हैं, कोई भी शेड लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, तब भी ये काफ़ी अच्छे फूल देता है। अगर आपने एडीनियम के बीजों को एक साथ एक ही गमले में लगा दिया है तो पाँच छः इंच का हो जाने के बाद इनको repot कर देना चाहिए, वरना प्लांट पास पास होते हैं तो कुछ प्लांट ख़राब हो जाते हैं। पाँच छः इंच के प्लांट में भी कॉर्डेक्स बनना चालू हो जाता है। इसको जब हम repot करते हैं तो उसका कॉर्डेक्स का थोड़ा भाग ऊपर रहना चाहिए, सिर्फ रूट को अंदर जाना चाहिए।
जब भी हम adenium plant को सीड से लगाते हैं तो उनमें कॉर्डेक्स अच्छी तरह डेवलप होता है, जबकि प्लांट अगर कटिंग से लगा हुआ होता है तो उसमें कॉर्डेक्स अच्छी तरह डेवलप नहीं होता है। प्लांट काफ़ी बड़ा हो जाता है, परंतु कॉर्डेक्स का शेप उतना सुंदर नहीं होता है जितना रूट से लगे हुए प्लांट में होता है। सभी प्लांट को repot करने के बाद मैं पानी दूंगी। जब मिट्टी पूरी तरह सूख जाती है तब इसमें पानी देते हैं। दो तीन दिन शेड में रखे रहने के बाद मैं ये प्लांट को धूप में रख दूंगी और मिट्टी सूख जाने पर इनको बीच-बीच में पानी दूंगी। थोड़े दिन बाद मैं इनमें वापस से फंगिसाइड पाउडर डालूंगी। फंगिसाइड पाउडर डालने के लिए आप उसको पानी में घोलकर लिक्विड करके रूट में दे सकते हैं या स्प्रे कर सकते हैं। तो इस तरह मैं repot करती हूँ। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.